1984 दे कटना करम दे दास्ता एक वदेशी पत्रकार 1984 दे कलू का रही तो फारन बाद अमरे सा रव दिया हुण जो दो ओ पढ़के आई है एंत्रोपोलोजिस्क सिगी हो जो दो पढ़के आई है ता ए मोर्चा लाया कि ने मोर्चे दा लीडर कोड़ सारिया जेडिया लिखतां दे विच मोर्चे दी जुम्मे वारी दीया जिनियावी पर वाशा मानी वो ता सारिया काली लीडर्शिप दे कोड़ने पर जो ओ आखे वेख दी है के हर दकान दे पर हर स्टाल दे पर फोटो संत जनराल सिंग दी वेख रही है वेखो जेडिया लिडर जिनना ने तर्म जो तो मोर्चे शुरू कीता ओ होर ने के तस्वीर संत जनराल सिंग दी वेख रही है उस स्वाल कर दिया टक साल दे को बजूर्ग सिंग सी गे उन्होंनों स्वाल कर दिया किन्दी मेरा एक स्वाल है के जेडिये एस मोर्चे दे जुम्मेवार सक्षीता सं उनना दी तस्वीरता में किसे स्टालते नहीं वेख रही है पर संत जनराल सिंग दी तस्वीर क्यों वेख रही है उनना जवाब बड़ा पहरा से के इन्दे तस्वीरा उनना दिया वेख दिया जिआ जन्दिया जमीरा नहीं वेक दिया है एक बड़ी एहम कर्म दे तस्वीर क्यों विकिए क्यों सथी नौजवान नी ते नाईक बढ़े क्यों चाहिए नौजवान मौना को ना भी हुवे कान दे विच मुद्धियां पाईयां हो ना कितना किते ऊधी गड़ी दे परवी संत जर्नायल सिंग दी तस्वीर लखी हो दिया क्यों? क्योंकि संत जर्नायल सिंग ने ओस समेदे पर सांग दे विच एक नवेकला महावरा सर्ज दिता के स्रीरिक मौद नू मैं मौद नहीं समीदा जमीर दा मरजण जिकीनल मौद है हुण ऐसे करके ऐसे रूप दे विच ऐसे शैली दे विच दीब सिद्धू एक मखावरा सिर्जगे के और मैं एक अलतावे नकीन है वक्त तो पहला चला गया पर यह भी उदे हुकम दे विच्च है असे यह नहीं कह सकते माड़ा हुए है उदे हुकम दे विच्च है पर एक दर असे एक दोवे एको गड़ीच बेठे सी मैं गड़ीच ला रहा सी दीब मेरे कोल बेठा सी कोई गालबात होई पंथक लीडर्शिक दे बारे है ता मिन्नू उसने एकल कही क्योंकि असी जित्थे जाना सी ते मिन्नू सी गा कि शायद उत्थे प्रबंद कांदे वलुस्तकार कीता जावेगा बत और पंथक लीडर ते मैं कहा दीब पंथक लीडर दे तौरते तेरा सतकार होना है पर केंदा बाई जी मैं समझता है मैं अचे पंथदा लीडर खोन दे काबल नहीं हैगा मैं ओस दिन काबल होँआगा जिस तरह मैं साबत सूरत होगे गुरु दे को लुग खंडे बाटे दी पागु लेलुआगा सो पुएखदे विच एस दीब सिद्धू ने संदीब सिंग खाल साजा संदीब सिद्धू के में पाढ़ना सी एस स्वाल दे जवाब ताँ पुएखदे गर्ब दे विच पहे है जिड़े होँट साथे कोल जवाब नहीं हैगी क्योंकि ओ जा चुका है पर ओदे मांदे विच एक ताँग सी और ओसी ताँग जिड़ी है ओ किते ना किते सिख इतहास दा मुलांकन करन दे वास्ति उसनों मुझबूर करती सी मेरी ओदे ना सांच इतहास करी करके सी क्योंकि ओ बार बार इतहास दे पर स्वाल पुछ़ए करता सी और मैं केवरी वेखता हुना कि साढ़े लौजवान वीरित हास दे पर कोई स्वाल पुछ़णा होगे एक वरी फोन करनगे दो वरी फोन करनगे मन लो हुण मैं वख्यान कर रहे है ते मेरा फोन बंद है ते उनना ता तिज़ी वरी मैसेज होगा पर मैं केवरी वेखता सी स्वाल छोटा जा हुंदा सी ते दीप ने चवी चवी पच्ची पच्ची वार में स्काल कीतिया हुनिया मैंनो मैसेज करना दीप की गल सी ते उनने करना बाई जी तहास दे पर एक थोड़ा जा नुकता सी इस पश्ट कर दिया पर जिनना चिर तक उसनों नुकता स्पश्ट ना हुए उनना चिर तक को गल करदा नहीं सी चाड़े बहुत सारे कथा वाचिक वी केवरी बिना किसे गल दी स्टड़ी कीते हैं गल संजी करदे पर वो इस तरह करदा नहीं सी एक दिन दी गल है मैंनों फोन आउंदा है कए microphone किंदा है के मैं कोई खास गल करनी है ते तुसी मेरे को लोड़ आने आजाओ मैं कहें के दीप मैं थोड़ा व्यस्ता ते तू मेरे पेंड़ा जाओ के मैंता है सर्दार अजमेर सिंग उनानों मी सद्द्या हुए मैं गालों कोई खास कर नहीं है तो मैं भी सोच आए कि सर्दार जमेर सिंग नुद्ध्ध सद्या है तो कुदरतन कोई खास स्वाल जाओ कोई खास इवी धी कटना हुए गी जिते वी चार चर्चा कर अ दी डोड़ है जदो सी मैं ते सरदार जमेर सिंग उत्थे पहुंचे मेरे जानतों पहिला जमेर सिंग उत्थे बैठी होई से मैं जाके बैठ गया दीप आ गया ते दीप दा स्वाल पता की से के दा सी के जेड़ी अवचेतन मांग दे विच सिखां दी राज करे दा खासा दा जड़ा संकल्प पिया है मैं उधे बारे समझना चौना लगातार दो तिल के इंटे साधियां गल्ला में या और उस तो बाद दीप सिदुने लाइव होके एगल किती के किसान लीडर्शिप नूँ समझना चाहिदा है के नौजवानी दे अवचेतन मांदे विच जड़ीता अर्मक वचारता रभ वही है वही ता डेसंगर शिदीता आदेता है सो जिन्ना चरता को छोटी छोटी करनो सड़डल वचार ने सी करना और मैं के वरी कहना है कैसी उस तो स्खाया नी उस तो बहुत कुछ सिख्या है सिख्या यह है कि जड़े स्वालों करता सी कई विज़ी सानु यह उसने जवाबबा दे वास्ते हूर पढ़ना पिनता सी कि इस नो आम व्यक्ती मांग दीपनों संतुष्ट नहीं किता जा सकता उदे स्वाल ते स्वाल हुंदे सी इन थे यहर इन रवदिया ता असी भी पेशे नीशा नीशा कर सकते है एक अन रवदिया दरखिया है तर जार असी भी नीशार अख़ग सकते है हल्लाग इस सिगवाज़ी पढ़े हाती है तो ए उस तothée प खुबी यहसी दूसरी ग़ख़़ उसने अपने आखर दे विच भी ते किसान संगर्श दे दरान वी एक अलग गई से कि तुसी मेज दे उपर ताँ बालशा दियो तुसी गालबा दे टेबल दे उपर ताँ बलवानो जे तुसी जंग दे मैदान दे विच बलदा जे तुसी जंग दे मैदान दे विच के मज़ोर हो दुश्मर तहनु कदे भी गालबाद वास्ते सद्दानी दर्भाओ जिनना चब तो हड़े को टाकत नहीं है एक गाल नवी नहीं है एस नो एस महावरे दे विच सिर्जिया गया पर एस सड़े तहास दिया गहराईया दे विच पईसे एमद शाह अबडाली ने मरट्या नो हराया है पाणी पद दे मैदान देच उस तो बाद 10-11 साल मरट्य अख नी चुक सके तो दूसरे पसे दिली दा बाग्षाए शाम हमडी उसनो जित्या गालपाट करने वास्ते सद्या है उदना चर्चा नही करने चाहिए पर जदू आएमद शाथ अबदाली फर्वरी 171 बाठ दे विच कोपर हीडे दे मैदान दे विच सिंगा उनु लड़दे वेखदा है ते दपैर तो बात ता उनु पता हुएगा तरीक नु पढ़के वेख़विए अब अब अधाली आप मैधाने जंग दे विचे नहीं आया हूँ रुस्तम खान लड़दा रिया है पिक्षन खान लड़दा रिया है जैन खान लड़दा रहा है, लक्शमी नरायन लड़दा रहा है, मुर्तजा खान मंज लड़दा रहा है, उदे जर्नैल नासर खान लड़दा रहा है, उदे जर्नैल लड़दे रहे ने, अमर्शा अबदाली से खाने सामने आके नहीं लड़े आ, ते कुतबा बामणियां त ओ मांसिकता उरते टोट चुकियाने पर उससे शामनू सिखादा जर्नैल सरदार जस्सा सिंग अलू वालिया ती चाली लाश दे कोल सामने खड़ा होके ए अरदास कर रहा है पाथ्षा तात खालसा रह गयो गयो सो खोड़ गुआ है पाथ्षा जर्ड़ चालड़ वाले सी चालड़ गया जर्ड़ रह गया स्वेरे लड़ने गया ए खुर्णा सिखादा जू जर्दा ती तो खड़ी लीडर्शिप दी जेड़ी मेंदानें जंग देविच नेत्क तादी जेड़ी तोहड़ी को आईटी सी जेड़ी तोहड़ी आपने असूला परती दンネルता सी असे जंग देविच लड़दे हैं लड़दे क्योंकि ए जड़ी जंग है एक खुंदिया सिक इन्ने मैंदान मल के लड़ना पर इते वहीर दे विचे का आर बच्चे बुड़े थे बीबिया ने आले दौले मिसला दे सिंग ने ते उन्हों की केरे दे रूप दे तोर के सुरक्य थे भी कड़ना लड़ना भी थे तोरना ने जिसनों हाजﹹ 오래 राम गुत्टा केंदा है कि सिक्स वर फाइटिंग एंड वाकीं वाकीं एंड वाकीं एंड फाइटिंग उत तुर रहे सी ते लड़े सी, लड़े सी ते तुररे सी और इस सबतों खाँ होन 맛있어요 ये सब तो उखा होनता है क्यों कई वार दुश्मन लड़ दिया नो तुर दिया वे के समझ जनता है कि शायद बादान छड़ के पाज रहे हुण ये जरी जंगते अंदर द्रिड़ता है ये सब कुछ केस गालते लेके उदिया तहनो कि तुसी जंगते मैदान दे विच इनने द्रिड़ सी इनने बहादर सी के अगले तिन द्रिड़ा दे विच एंवद शायद अब दाली जड़ा एशी अदा अपने आपनों सब तो बड़ा चर रहा है समझता है वो अपने दो कासद, दो मसंज़द तिनाल, एक साथी बाबा, आला सिंग, पटे आले वाले अदा, नननू सिंग करे वाले इनना तिनालों पे इज़दा है के जाओ जाके सिखान देनाल मेरी सुला करवा देू उगल वार करन दे वास्ते, टेबल टॉक दे वास्ते हों देने क्यों? क्योंके तुसी मैदाने जांग दे विचे स्टॉंग सी तुसी मैदाने जांग दे विचे तगडे सी जे किते तुसी मरतेया दे मांग, महम्मद शार गिले दे मांग जां फिर मीर, जड़ा कमरू दीन मीर आतश सी मीर मनुदा बाप जे के ते ओदे वाँग तुसी भी मैदाने जाँगे ते विचे हार गे हम दे ते यह मद शार के बता ली ता नू काल बादा सब्दाना लेता होड़ अगली गल असी सारी गल्ला इतहास दे से नरप्च करनीया ने ते आज के में वापरियां जेसे ले प्रपोजल लेट राउन गे उपर कसान जथे बंदियां दी पैंडी मीटिंग होई खेती बाड़ी मंतरी दे लाला ते साड़े कसान आगवाने जाके जो दो तन दे टेबल दे रोटियां खा दियां ओस राद दीप फिर लाई होया केंदाओ इन्ना दियां रोटियां ना खाओ इन्ना दियां दितियां रोटियां ना खाओ आपनियां कपड़यां जबाने के लाए जाओ अगली बार लाएके भी गए अगली मीटिंग दे विच ओदे विच एही इतहास दी का लब देश है दीप ने ओस इतहासक वरतारे नो तो हड़े समने परगट कीता है इतहास के में पैश ही जो तो एही तो में कासद ते सरदार नालू सिंग गरेवाल सिखांदे को लौंदे ने ते सिखांदे जर्नैल सरदार चड़ सिंग जसा सिंग अलू वालिया जसा सिंग रामगडिया सरदार तारा सिंग सरदार करम सिंग ये सारे चर्नैल बेठे ने चड़ सिंग शुकर चकिया सारे बेठे ने ते ओ तश्तरियां दे विच जनोंगा जैसी ट्रेय कैदने है उना चे बड़े काजू, मेवे, जो बादशाह दी खराक हुं दिया, ओ लेके आए, पी सिखाने लाल गालबात करने चलने हैं, ये जंगल चे बैठे ने, इनना कुल खान लूकी हुणा है, इनना लाल वै कैसी गालबात करांगे, ते जदों को सब कुछ अगे रखे आना सिख करश दे विचे दुश्मन वलों दित्ती चीज नहीं खाती चाहते हैं, ये ता नैतिक ता दिहार है ना, किसे दे कोलो खा के पाव है के लून खा लेना, जा किसे दा दित्ता खा लेना, फिर ता सानू तो हड़े पर ती एक सौफ्ट कार्णर रखनी पवेगी, तुसी आप अपना खावांगे, फिर रखे कालबाद चलेगी